Hello friends, मैं विनोद ठाकुर आपका मेरे channel bonsai and gardening hobby से फिर से स्वागत करता हूं। आज की video में हम लोग सीखेंगे दोस्तों clump style bonsai technique के बारे में। तो दोस्तों उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो subscribe करो मेरे चैनल को, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करो मेरे लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मैं इसी तरह की वीडियोस डेली अपडेट्स लाता रहता हूँ। तो दोस्तों basically clump style bonsai technique में होता यह है कि हम लोग चार से पाँच प्लांट्स को एक साथ टाई अप करके धागे या टेप की मदद से एक साथ ग्रो करते हैं, जिससे कुछ समय बाद वो उसके जो तने होते हैं स्टेम्स वो साथ में जुड़ जाते हैं अब, और हम लोग को काफ़ी थिक ट्रंक मिल जाती है, जिससे bonsai banana काफ़ी आसान हो जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो इसी के ऊपर रहेगी, तो वीडियो को एंड तक देखना। जैसे आप लोग देख सकते हो दोस्तों, ये मेरे कुछ ficusbenjamina की cuttings हैं जो मैंने ग्रो की थी। अगर आपने वाला वीडियो नहीं देखा है कि इसको ग्रो कैसे करते हैं तो आप, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप वहां से जाकर देख लेना। तो दोस्तों हम लोग इसका सॉइल हटा के एक बार चेक कर लेते हैं कि इसके रूट्स ने कितना डेवलपमेंट लिया है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो दोस्तों, इसके रूट्स ने काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट लिया है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो ये थिक ट्रंक है, ये कुछ थिन ट्रंक है, फिर भी अच्छा डेवलपमेंट इसने ले लिया है इसके रूट्स ने। तो हम लोग इसको, मेरे पास धागा है दोस्तों, तो मैं उसी से इसको टाई अप कर दूँगा। अगर आपके पास टेप है तो आप उससे भी टाई अप कर सकते हो। तो दोस्तों इसको टाई अप कर लेते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो दोस्तों, मैं इसको टाई अप कर दिया हूँ धागे की मदद से। तो इसको हम लोग टेप की मदद से भी या फिर तार की मदद से हम लोग इसको टाई अप कर सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो, मैं इसको याले पॉट में शिफ्ट करूँगा। तो इसका देख लेते हैं, ड्रेनेज होल तो नहीं है दोस्तों, हम लोग ड्रेनेज होल बना लेते हैं इसका। फर्स्ट लेयर इसकी ब्रिक्स की लगाएंगे दोस्तों। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, मैं इसके ड्रेनेज होल के पास एक पत्थर रख रहा हूँ, जिससे कि जब हम लोग इसमें वाटरिंग करेंगे तो वाटरिंग करने से इसका सॉइल मिक्स बाहर ना निकले, इसलिए हम लोग इसकी एक लेयर पहले ब्रिक्स की लगाते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो दोस्तों, ये मेरा सॉइल मिक्स है। ये 50% गार्डन सॉइल और 50% सैंड मिक्स है। मैं इसी त-, इसी का सॉइल मिक्स करता हूँ हमेशा दोस्तों। अगर आपको वर्मी कंपोस्ट आपके पास है तो वर्मी कंपोस्ट 25%, 25% सैंड और 50% सॉइल मिलाकर कर सकते हो, जिससे कि काफ़ी अच्छा सॉइल बन जाता है। तो दोस्तों हम लोग इसकी फिल कर देते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो दोस्तों, इसको मैं सॉइल से फिल कर दिया हूँ हाफ। अब इसको प्लांट्स को रख के देखते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हो दोस्तों, इसको, इसके रूट्स को हम लोग फैला देते हैं और अच्छे से सेट करके रख देते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की video clump style bonsai technique के बारे में। तो दोस्तों कमेंट करके बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं इसके अपडेट्स आपको दे दूंगा बाद में।
अभी ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, इसलिए नहीं दे रहा हूँ।